तेरे मेरे साथ की घड़ियां जीवन में सबसे वड़ी हैं तुम हसते हो तो लगता है सामने मन्जल खड़ी है जी हां exactly ऐसा ही लगता है मुझे जब आप लोगों के बहुत सारे beautiful messages मुझे throughout the platforms मिलते रहते हैं ऐसे गजब के results मिलते रहते हैं thank you from the bottom of my heart आप लोगों का प्यार आप लोगों का अशिर्वाद ही इस चैनल को यहां पर लेकर आया है और आगे भी लेकर जाएगा I'm 100% sure thank you so very much यहां पर जितने भी results में आप लोगों को दिखा रही हूं यह बहुत ही थोड़े से results है thousands of messages are still pending जो कि मैं share कर सकती हूं लेकिन आप समझ सकते हैं कि सब share नहीं हो पाते हैं लेकिन यह जो मैं यहां पर share कर रही हूं यह मैं अपना confidence आप लोगों के साथ share कर रही हूं कि मेरी remedies बहुत खुबसूरत results दे रही हैं अचली मेरी नहीं यह बहुत ही natural remedies हैं आप सब इसको try कर सकते हैं कोई side effect नहीं है please make the most out of the beautiful things that I am sharing with you I am 100% sure that आपको भी बहुत अच्छे results मिलेंगे summer season में बालों का growth rate बढ़ जाता है तो क्यों नहीं से cash in किया जाए और कुछ बहुती productive और कुछ बहुती amazing आपके बालों के लिए किया जाए sounds like a plan? Let's do it! Hello to my beautiful people, welcome back to the channel आशा करती हूँ, आप सभी स्वस्त हैं, खुश हैं, अपना खयाल रख रहे हैं और पीती प्रेणा के चैनल से दिल से जुड़े हुए हैं अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो बहुत बहुत स्वागत आज आपको बहुत सारे रीजन मिलने वाले हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अपना रीजन नीचे लिखना बिल्कुल मत भूलेगा आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ बहुत ही कमाल का शेयर करने वाली हूँ जिसके यूजेट से आपके बालों में बहुत खुबसूरत सी ग्रोथ होने वाली है जिन लोगों के बालों में हेर ग्रोथ रोख चुकी है believe me I promise you ये remedy आपके बालों में hair growth करके ही छोड़ेगी आप चाहें या ना चाहें आपके बालों में अगर बहुत ज़्यादा dullness आ चुकी है तो भी ये remedy आपके बालों में वो जान हूखने वाली है जिसका आपको खुद बता नहीं होगा क्योंकि at times it happens कि हमारे बालों में जैसा उनकी quality हो जाती है जैसा texture हो जाता है हम सोचते हैं that's the only thing for our hair लेकिन अगर आप इसको follow करते हैं तो I promise you कि आपके बालों को एक नई जान मिलने वाली है and you are going to be really happy बहुत सारी तारीफ होगी what needs to be done इस remedy के लिए आपको so coming to the point what needs to be done देखिये आप लोगो को दो स्टेप्स में ये रेमेडी करनी है number one oiling and number two hair rinse क्या एकी दिन करने है बिलकुल नहीं आपको दो अलग अलग दिन करने है for example अगर आप वेंस्टे को oiling कर रहे हैं which is a very good day for oiling तो वेंस्टे को आप ये oil प्रिपेर कीजिए जो मैं आपको बताने वाली हूँ और इसको अच्छे से अपने scalp पे अगर आपको length में चाहिए तो length पे रपलाई कीजिए and let it be on your hair for 3-4 hours and then wash off your hair क्या overnight रख सकते हैं बिलकुल भी नहीं 3-4 घंटे sufficient हैं ये आपके बालों को वो सारे nutrients प्रोवाइड कर देगा अल्रेडी गर्मिया आ चुकी हैं गर्मियों में body temperature भी हाई होता है और external environment का temperature भी हाई होता है तो दोनों ही चीज़े आपके जो infusion है उसको activate कर देता है no problem another thing, hair rinse जो आपको करना है वो थोड़े gap में करना है so let's say Wednesday को आपने oiling करी है तो आप Saturday या Sunday को hair rinse करेंगे सबसे पहले आपको एक बहतरीन सा infusion oil अपने लिए prepare करना है which is going to be the hero of the entire remedy इसके लिए आपको चाहिए number one, castor oil यानि की अरंडी का तेल number two, coconut oil यानि की नारियल का तेल and number three is your red onion यानि की प्यास सफेद प्यास नहीं purple वाला जो normal हम घर में यूज करते हैं वो वाला प्यास अगर आपके पास shallots available हैं वो जो छोटे वाले प्यास होते हैं तो आप दो shallots ले लीजिए वो भी आप यूज कर सकते हैं इसके बाद preparation के लिए आपको जो half onion आपने लिया है उसको अच्छी से पील कर लीजिए और इसके बाद आप इसे grate कर लीजिए यानि की कदुकस कर लीजिए कदुकस करने के बाद जो पल्प आपके पास आएगा उसको आप अच्छी से निचोड लीजिए tentatively आपके पास एक से दो चम्मच जो है वो onion juice आजाएगा इस juice में आपको अपने बालों की length के हिसाब से तेल लेना है क्योंकि मैंने सिर्फ scalp के लिए प्रिपेर किया तो मैंने दो चम्मच castor oil और दो चम्मच coconut oil का इस्तमाल किया है अगर आप पूरी की पूरी length पर लगाने वाले हैं तो आप इसको exactly double कर लीजिए या फिर जितनी भी आपकी length है उसके हिसाब से prepare कर लीजिए castor oil आपके बालों के लिए एक वरदान है ये बहुत थिक oil है शहद भी इससे थोड़ा सा जादा तरल होगा ये इतना थिक होता है लेकिन ये आपकी skin के लिए ये आपके बालों के लिए ये आपके scalp के लिए एक वरदान ही है ये बहुत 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 ही nutritive है ये आपके बालों में जो soy हुए follicles हैं उनको strictly उठा देता है another ingredient जो यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है वो है onion वो भी उतना ही strict है onion आपके बालों को जो soy हुए follicles होते हैं उनको वापस से activate कर देता है instigate करता है blood flow को जिसकी वजह से hair growth बहुत सारे लोगों के जिनकी रुख जाती है वो बढ़ जाती है जिन लोगों के बालों में गंजा पन आने लगा है scalp पर यह उसको भी cure कर देता है जी हाँ onion बहुत strong remedy है बालों के लिए और जब आप direct onion oil onion juice का इस्तेमाल कर रहे हैं तो यह another level benefit प्रोवाइड करता है यहाँ पर coconut oil का इस्तेमाल सिर्फ as a carrier oil इस्तेमाल हो रहा है क्योंकि castor oil काफी थिक होता है इस वज़े से जब आप इन तीनों ही चीज़ों को अच्छे से blend करेंगे तो magic तो आप बनाई रहे हैं no doubt in that लेकिन यह आपके बालों के लिए जो boost है वो आपको try करके ही पता चलेगा मैं तो सिरफ बता सकती हूँ और शायद शब्द पूरे नहीं है इस चीज़ को बताने के लिए इसको आपको try ही करना पड़ेगा इसको जब आप अच्छे से mix करेंगे तो यह एकसार हो जाएगा जेल जैसी consistency आजाएगी बहुत सारे लोग शायद comfortable ना हो तो आप इसको आवन में 10 seconds के लिए घुमा सकते हैं ताकि यह थोड़ा सा लूज हो जाए doable हो जाए, workable हो जाए और तब आप इसको apply कर लीजे लेकिन यह completely optional है मैंने इसको आवन में नहीं घुमाया और मैंने directly apply किया मैंने इसका application throughout my scalp किया scalp में आप gentle hands से जम जाता है, जिस वजह से अगर आप इसको बहुत vigorously करेंगे तो आप अपने बालों को खुद तोड़ सकते हैं तो यह step आप avoid कीजिए इसके बाद आप अपने बालों को अच्छे से बांथ दीजिए for 3 to 4 hours जी हां, क्योंकि गर्मिया चल रही है तो overnight रखने की आवशक्ता आपको बिल्कुल भी नहीं है 3-4 घंटे में यह अपना magic आपके बालों में definitely कर देगा इसके बाद आप अपना head wash कर लीजिए जैसे कि आप normal shampoo से करते हैं क्या हमें conditioner इस्तेमाल करना है I would say a big no जब आप यह remedy follow कर रहे हैं तो आप कोई conditioning अपने बालों में मत कीजिए because conditioners are nothing but pure chemicals जो आपके बालों में आप लगाते हैं यह आपके बालों का moisture लेकर ही आपके बालों को you know, moisturize करके उन्हें एकदम से bouncy कर देता है तो I would say conditioners आप इस्तेमाल मत कीजिए क्या इस remedy के दोरान हम हिना और इंडिगो पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं जी, बिल्कुल कर सकते हैं इसमें कोई परिशानी नहीं है अगर आप किसी दिन glitch करके हिना लगा रहे हैं या इंडिगो पाउडर लगा रहे हैं so no problem at all, go for it क्या इस soil को हम prepare करके रख सकते हैं देखिए, it's a huge and beautiful and big warning to all my beautiful people out there इस soil को आप store करके नहीं रख सकते growth चाहिए ना, थोड़ी सी मेहनत कीजिए जितनी बार भी इस soil का application किया जाएगा आप लोगों को इसे fresh prepare करना है देखिए, आलस मत कीजिए believe me, यह बहुत खुबसूरत remedy है जो आपको बहुत प्यारे results दे सकती है provided आपको थोड़ा सा physical effort करना है कोई आपको monetary खर्चा नहीं है पैसा नहीं लगाना, कुछ अलग से खोदना खादना नहीं है कोई ऐसा बड़ा ताम जाम वाला काम नहीं है सिरफ oil prepare करना है बालों में लगाना है और head wash करना है that's all oiling cup cup करनी है देखिए अगर आप हफते में दो बारे soiling को कर सकें तो बहुत बढ़िया बात है लेकिन कुछ लोग comfortable नहीं है they are very busy तो आप हफते में एक दिन this oil को use कर लीजिए absolutely no problem another thing is onion जो है वो आपके बालों को थोड़ा सा frizzy कर देता है ये बिल्कुल सही बात है जब भी आप onion oil onion का इस्तमाल करेंगे तो आपके बालों में हलका सा frizz आ जाता है which is absolutely normal cure किया जा सकता है ऐसा नहीं है कि है रिंस करना है मांड के पानी से मांड का पानी क्या होता है आप लोगों को चावल कौन सा वाला चावल जो चावल आपके पास available है उस चावल को आप अच्छ से बॉल कर लीजिए let's say आपको एक बार का रिंस प्रिपेर करने के लिए कि मैं बताती हूं, आप 2 city छावड ले लिजिए और 1 cup पानी ले लिजिए इसको अच्छी से बॉय कर लिजिए इस पानी से आपको अपने बालों को अच्छी से करना है, धोना है, कि दोनों ही step में कर सकते हैं, देखिए कोई फाइदा नहीं है to be और एक दिन हेर रिंस कर सकते हैं, हेर रिंस आप बिना ओईली बालों में, जब आपके बालों में कुछ नहीं है, आप तब इसको हेर रिंस कीजिए, दो घंटे अपने बालों में रहने दीजिए, and then wash off with plain water, right? Rice water is something जब आपके बालों में हेर ग्रोथ तो प्रोवाइड कर ही रहा है, साथ ही, अरियन की वजह से जो फ्रिंस आने वाला है या आज चुका है, उसको भी सेटल कर रहा है, जी हाँ, rice water यहाँ पर आपका सेवियर बनके आया है, जो की हमारी oiling की जो रेमिडी के साइड एफेक आप लोगों के बहुत ही beautiful से results देखने के लिए, अगर आप बहुत परिशान है अपने बालों को लेकर कि ग्रोथ नहीं हो रही है, अच्छे नहीं दिखते हैं, डल हो गए हैं, सुन्दर नहीं हो रहे हैं, बला बला बला, I would say आप इस रेमिडी को definitely try कीजिए, try it out for one month, two months and then and see कि क्या changes आप में आते हैं, नहीं आते हैं, तो छोड़ दीजे कोई side effect, तो होने नहीं वाला है, believe me, you are going to be really happy, castor oil का application गर्मियों में इतना जादा comfortable नहीं है, I understand, लेकिन अगर आप इसको as a remedy यूस कर रहे हैं, तीन से चार घंटे का application है, तो आपको hair growth बहुत खूबसूरत म मुझे messages आरे हैं, तो हमारी शादी है, हमारी घर में शादी है, what should we do for, you know, instant growth for my hair, this can really help you out, so all the very best, trying this remedy for yourself, I am 100% sure कि आप बहुत खुश हो जाएंगे, आपको बहुत अच्छे results मिलने वाले हैं, and आपको drill मालूम है, come back and tell all of us कि आपके लिए ये remedy कैसी रही, I would love to hear it out of all of you, thank you so very much, I really appreciate each one of you taking out your time, जो मुझे मेल्स कर रहे हैं, मेसेज़ कर रहे हैं, देम्स कर रहे हैं, बहुत सारे लोग लिख रहे हैं, कि सिरफ आपको मेसेज करने के लिए हमने अपना Instagram account बनाया है, to all of those people, thank you from the bottom of my heart, so keep rocking, keep doing the beautiful things for yourself, और अपने results मेरे साथ शार करते रहे हैं, ये मेरा confidence है, ये मेरा fuel है, इसी लिए, keep them coming, enjoy to the fullest, अपने बालों का ख्याल रखिए, अपने घर परिवार का ख्याल रखिए, और पीती प्रेणा के चानल से जुड़े रहे हैं, मैं आप से मिलती हूं, अगली वीडियो में, with something magical for your skin and hair, आप लोगों के साथ कुछ बहुत ही कमाल का हव बात चल रही है, ये हवाई, जुल्फों में मेरी, गुम हो जाए, वाव, अच्छा था ना, ओके,